नमस्कार दोस्तों, मैं अशोक कुमार आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने चैनल ASP INFO HUB में। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ट्रेन के बारे में बताने जा रहा हूं जो Secunderabad Junction और Gorakhpur Junction के बीच चल रही है। दोस्तों, इस ट्रेन का नाम है Secunderabad Gorakhpur weekly superfast special. दोस्तों, जब यह ट्रेन Secunderabad Junction से Gorakhpur Junction की तरफ जाती है तब इसका नंबर होता है जीरो पच्चीस नब्बे और जब यह ट्रेन Gorakhpur Junction से Secunderabad Junction की तरफ जाती है तब इसका नंबर होता है जीरो पच्चीस नवासी। दोस्तों, इस ट्रेन की रैक शेयरिंग दो ट्रेन के साथ है, एक Yesvantpur Gorakhpur Covid nineteen superfast special और दूसरी Kochuveli Gorakhpur Rapti Sagar superfast festival special. दोस्तों, इस ट्रेन को Secunderabad Junction से Gorakhpur Junction के बीच ले जाने और ले आने का काम LGD based electric engine W A P seven करता है। दोस्तों, इस ट्रेन में लगाए गए सभी कोच आईसीएफ रैक के बने हैं। अब चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ इस ट्रेन में कौन-कौन से कोच हैं। दोस्तों, इस ट्रेन में छह सेकंड सीटिंग के कोच हैं, ग्यारह स्लीपर डब्बे हैं, चार थर्ड एसी के कोच हैं, एक सेकंड एसी का कोच है। टोटल दोस्तों इस ट्रेन में बाईस कोच हैं। दोस्तों, यह ट्रेन Secunderabad Junction और Gorakhpur Junction के बीच का डिस्टेंस जो कि अठारह सौ तेईस किलोमीटर का है, इकतीस घंटे पैंतालीस मिनट में पूरा करती है और इस बीच इस ट्रेन की एवरेज स्पीड संतावन किलोमीटर पर घंटे की होती है और यह ट्रेन इस बीच सत्ताईस रेलवे स्टेशनों पर रुकती है और दो सौ उनहत्तर इंटरमीडिएट रेलवे स्टेशनों पर नहीं रुकती है। और यह ट्रेन Secunderabad Junction से Gorakhpur Junction की तरफ प्रत्येक रविवार को जाती है। अब चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ यह ट्रेन किन किन रेलवे स्टेशनों से होकर गुजरती है। जैसा कि दोस्तों, यह ट्रेन Secunderabad Junction से चलती है, फिर Kazipet जंक्शन, रामगुंडम, मंचेरियल, बेलामपल्ली, त्रिपुर कागज नगर से होते हुए Balharshah Jn पहुंचती है, फिर चंद्रापुर, सेवाग्राम जंक्शन होते हुए Nagpur Junction पहुंचती है, फिर Amla Jn पहुंचती है, फिर बैतूल, गोराडोंगरी होते हुए इटारसी जंक्शन पहुंचती है, फिर Bhopal Jn पहुंचती है, फिर ललितपुर जंक्शन के रास्ते Jhansi Jn पहुंचती है, फिर औराई, पोखरैया के रास्ते Kanpur Central पहुंचती है, फिर उन्नाव जंक्शन के रास्ते Aishbagh पहुंचती है, फिर बादशाह नगर, बाराबंकी जंक्शन होते हुए Gonda Jn पहुंचती है, फिर मनकापुर जंक्शन, बस्ती, खलीलाबाद होते हुए अपने डेस्टिनेशन स्थल Gorakhpur Junction पहुंच जाती है। दोस्तों, इस ट्रेन की जनरल इन्फॉर्मेशन के बाद अब चलिए देख लेते हैं इस ट्रेन की स्पीड।
तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने इस ट्रेन की जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में जाना और इस ट्रेन की स्पीड को देखा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको मैं इस ट्रेन के टाइम टेबल और किराए की जानकारी नहीं दे रहा हूं, क्योंकि किराया कभी भी घट या बढ़ सकता है और टाइम टेबल कभी भी चेंज हो सकता है। दोस्तों, यात्रा के दौरान कुछ बातों का अवश्य ध्यान रखें, जैसे कि यात्रा के लिए स्टेशन पर आने से पहले ट्रेन के आने की जानकारी अवश्य लें और आप यह जानकारी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों, जैसा कि यह कोविड नाइन्टीन का समय चल रहा है तो यात्रा के दौरान मास्क अवश्य पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और अपनी यात्रा को सावधानी पूर्वक पूरा करें। तो दोस्तों, आपको यह मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आप तक मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पहुंच सके जल्द से जल्द। धन्यवाद दोस्तों।